हालो हालो एब्रिवान वेलकम टू माई न्यू ब्लॉग मैं नीशा स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे चैनल पर तो मॉर्णिंग का टाइम है रात को मैंने सुझी भी गो के रखी थी मैं इसके पहले वाले वीडियो में सेयर की थी आप लोग के साथ तो यहां पर देखे मै मतलब यह इटली बनकर तयार हो गई है और देखे कितनी फुली फुली सी बनी है तो आज है कुछ स्पेशल डे इसलिए स्पेशल नास्ता ब्रेक्फरस्ट बना रही हूं चटनी में बना चुकी हूं तो यह देखे फैंड्स आज है हमारी साधी का 21 साल गीरा तो इसलिए ए इतली सांबर चटनी तो आजेगी आप लोग भी तो प्रेक्फरस्ट होने के बाद यहां देखिए पौध में में पानी दी थी तो मैंने सुचा कि चलो आप लोके संग भी शेयर करते हूं कि कितने ग्रो हुए हैं मेरे धनियापती तो आप लोग देखी सकते कुछ खास ग् निकले हैं देखते हैं आगी कितने अच्छे होते या नहीं अभी तो बिल्कुल भी खास नहीं लग रहे हैं बस कहीं कहीं यूगे कहीं नहीं यूगे ऐसा ही है और सभी पौधो में मैं पानी दी थी और कपड़े वगर ऐसा भी फैला दी हूं और मौसम काफी अच्छा हो रखा है और यहां पर देख रहे हैं बिल्डिंग का काम चलड़ा ग्रीन परदे जो लगे हैं तो वहीं से इतनी आवाजे आती है ना वोईस अवर दिनों को बहुत प्रॉब्लम होती है मुझे हेलो फ्रेंड्स तो वेलकम हैं आप सभी का मेरे चैनल पर तो आज है एक डिसमबर मेरी 21st एनिवर्सरी है तो सुबह से मैंने ज़्यादा कुछ सूट नहीं किया जो सूट किया तो मैं आगे आप लोग को भी दिखा चुकी हूँ तो अब मैं आप लोगी संग शेयर करने व मैं स्टार्ट करती हूँ अलबम दिखाना मैं स्टार्ट करती हूँ अलबम दिखाना अलबम दिखाना मैं स्टार्ट करती हूँल स्टार्ट करती हूँ कर दो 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 और ये मेरे मम्मी पापा और छोटी वाली सिस्टर और ये मेरे पापा कुछ रास्म करते हुए तो पापा भी अब नहीं रहे और यहां हो रहा है सिंदूर्दा तो मांग मेरी भर्दय है वह पल जिन्रेगी का बहुत खुबसूरत पल है था है तो पूरी जो है ना यादे ऐसे कैसी ताजा हो गई अल्बम देखते ना तो आखों के सामने पूरा का पूरा ऐसे कैसे घूमने लग जाता ये मेरे मौसी है मेरी बड़ी वाली दीदी है और ये भी कुछ रस्म होती है अंगठा पहन के साथ मतलब याद नहीं है अभी मुझे कुछ ऐसा ही होता है साथ जगह कुछ हल्दी या कुछ रखावा रहता तो उठ टच कराना होता हूँ उठा पकड़कर अभी मुझे याद नहीं है क्या रस्म होती है तो कई सारी रस्म होती है साथी में तो चोटी चोटी बड़ी अभी याद नहीं है क्या है झाल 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 तो फोटोस थोड़ी आगे पीछे हैं फ्रेंड्स तो ये विदाई के टाइम की है फोटो और ये मामा से सुझे हैं चोनदे उढ़ारें और छोली भरज़ें तो ये देखिए ये विदाई के टाइम की है फोटो क्या बोलूँ विदाई के टाइम का आप सब भी समझ सकते हैं जो मेरेड हैं तो फ्रेंड्स कैसा लगा सादी का एल्बम काफी जादा फरक आ गया है मुझे में तब में और अब में तब में 48 गेजी की थी अब तो साइद डबल हो गई हूँ तो कैसा लगा आप लोको सादी का एल्बम कमेंट में जरूर बताइएगा तो मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में सब तक लिए बाबाई रादे रादे टेक कर लव यू आल